Samay Raina India के अभी बिगेस्ट स्टैंड अप कॉमेडियन हैं और क्या वो अपने एक शो से 60 लाख रुपए कमा रहे हैं? तो आखिर कैसे एक मिडिल क्लास से बिलोंग करने वाला लड़का आज अपना इतना बड़ा अंपायर बना चुका है? तो आखिर कैसे समय ने अपनी जर्नी को स्टार्ट किया था? तो आखिर कैसे समय ने इस इंडस्ट्री में इतना नाम और पैसा कमाया? इसे जानने के लिए हमें कहानी के थोड़े शुरुआत में चलना होगा। समय का जन्म 26 अक्टूबर 1997 में कश्मीर में हुआ था, लेकिन उन्होंने अपनी स्कूलिंग हैदराबाद में की है और I think उनका चाइल्डहुड ही उनकी लाइफ को सबसे ज्यादा वर्स्ट पार्ट रहा है, क्योंकि उस समय उनको बहुत ज्यादा चीजें फेस करनी पड़ी थी। जैसे उनके पेरेंट्स बड़े मुश्किल से पैसे जोड़ के उन्हें स्कूल में भेजा करते थे और वहीं पे कुछ लड़के उन्हें बुली किया करते थे और अपने घर की हालत देख के समय को ये सब चीजें सहनी भी पड़ती थी। और ये सब बात एक बार समय ने एक पॉडकास्ट में भी बताई थी।
Then I just gave in, and then I start laughing whenever they used to bully me. I start playing along to show that I'm cool, but inside I used to feel fucked. I remember I used to cry in the bus, and when I used to come down, my mom would be standing there, and I could not tell her because I've seen how they have put me to school. तो मैं एकदम आंसू पहुंच के मम्मी यार कैसा रहा दिन? मैं कहा क्या दिन था यार मम्मी, क्या दिन गया आज तो बेस्ट दिन था एकदम। It was like that.
और वैसे समय एक इंजीनियर भी है, प्रिंटिंग इंजीनियर, और ये कोर्स कॉलेज में लेने के बाद समय को एक चीज समझ आ गई थी कि उनका आगे आने वाला समय बहुत ज्यादा खराब होने वाला है। और कॉलेज के दिनों में समय को पैसों की भी जरूरत हुआ करती थी। तब उनके एक दोस्त ने उन्हें सजेस्ट किया था ओपन माइक करने का, और समय ऐसा करते भी हैं और उससे वो थोड़े बहुत पैसे भी कमा लेते हैं और उस इंडस्ट्री में अच्छा खासा नाम भी कमा लेते हैं। और उनको उस टाइम के बड़े बड़े स्टैंड अप कॉमेडियंस अपने शो में ओपन करने के लिए बुलाने लगते हैं। और फिर आता है पेंडेमिक। वैसे पेंडेमिक ने तो पूरे देश की हालत खराब की थी, लेकिन ये पेंडेमिक समय के लिए बहुत ज्यादा लकी बन जाता है, क्योंकि उस समय तन्मय ने समय को सजेस्ट किया था अपना एक चैनल खोलने का, और वो ऐसा करते भी हैं। समय को बचपन से ही चेस में बड़ा इंटरेस्ट था, इसीलिए वो अपने चैनल में भी चेस की लाइव स्ट्रीम किया करते थे। और धीरे धीरे उनको लोग उनकी कमेंट्री की वजह से पसंद करने लगते हैं और देखते ही देखते उनका चैनल ग्रो होने लगता है और उनकी वॉचिंग भी अच्छी खासी आने लगती है लाइव स्ट्रीम में। और समय यूट्यूब में भी अच्छा खासा नाम कमाने लगते हैं। और समय को एक बार टाइटल मिलता है सुप्रीम लीडर का। और ये बात मैं नहीं बताऊंगा कि उनको ये टाइटल कैसे मिला था, ये बताओगे तुम कमेंट सेक्शन में। और उसके कुछ समय बाद समय के व्यूज में भी डाउनफॉल आने लगता है, लेकिन उसके बाद समय एक अपनी एक वीडियो अपलोड करते हैं जिसका नाम होता है नर्क। और उस वीडियो में समय ऐसे जोक्स मारते हैं, उसके बाद समय को टाइटल मिलता है डार्क कॉमेडियन का, क्योंकि उस वीडियो में जोक ही ऐसे थे।
मान लो तुम्हारे सामने कोई बंदा बिजली का खंबा चढ़ के करके भस्म हो जाए, थोड़ा बुरा लगेगा कि वो मरा, पर क्या मरा यार। जब ये गरीब सेकंड क्वेश्चन का आंसर ही गलत लॉक करा के बैठा है, तब अमिताभ बच्चन को तो पता है ना कि अब इसकी मां मरने वाली है।
वो थोड़ी ना ऐसी आने देता कि अफसोस गलत जवाब, आपकी मरती है माँ।
और इस स्ट्रीम के बाद समय की और भी बहुत सारी क्लिप्स वायरल होने लगती हैं जिसमें वो ऐसे ही जोक्स मार रहे होते हैं, फिर चाहे वो जोक उनके नाना के ऊपर हो या फिर वो जोक 2000 रुपए का नोट वाला हो। और इसके बाद देखते ही देखते समय अपने डार्क ह्यूमर की वजह से पूरे इंडिया में फेमस हो जाते हैं और आज के टाइम हर एक बंदा समय को अच्छी तरीके से जानता है। और अभी समय ने रिसेंट पे अपना शो india's got latent भी लॉन्च किया है और वो शो अभी इंडिया का बिगेस्ट शो में से एक है। और अभी रूमर्स फैल रहे थे कि समय अपने इन शो से एक एपिसोड में 60 लाख रुपए कमा रहे हैं। देखो यार, ऐसा कुछ नहीं है, क्योंकि वो टिकट के पैसे विनर्स को दे देते हैं और उन एपिसोड में कोई भी पार्ट सेंसर्ड नहीं होता है। तो I think वो वीडियो सब येलो डॉलर में जा रही होंगी। तो मेरे हिसाब से समय सिर्फ कमा रहे होंगे अपनी स्पॉन्सरशिप से, जो कि अभी उन्हें सिर्फ एक रिसेंट एपिसोड में मिली है। बाकी यही थी कहानी समय की, कैसे समय ने अपना पूरा एम्पायर बिल्ड किया, इतना ज्यादा नाम कमाया और खुद का इंडिया का बिगेस्ट शो बनाया। और अभी india's got latent के कुछ ही एपिसोड आए हैं और मेरे हिसाब से जैसे जैसे ये शो आगे बढ़ेगा ये और भी आगे रिकॉर्ड तोड़ता ही जाएगा। बाकी तुम्हें क्या लगता है कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। और मैंने तुम्हें कंप्लीट स्टोरी बता दी है, और फिर भी अगर कोई बात छूट गई हो तो वो भी कमेंट सेक्शन में बता देना। और अगर तुम्हें वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। मिलते हैं किसी और वीडियो में।